हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें बताने वाला हूं। जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा। तो साथियों, अभी हम बात करते हैं DSSSB की। जैसा कि आप जानते हैं कि DSSSB काफ़ी टाइम से विवादों में रहती है और अभी एक ऐसा ही मामला सामने आया है जो आपको चौंका देगा। तो इससे साबित होता है कि कोर्ट के ऑर्डर के बाद भी DSSSB अपने जो हरकत है उससे बाज नहीं आता है। तो अभी हम बात करते हैं। तो साथियों, जैसा आप जानते हैं कि 2013 में स्पेशल वाली वैकेंसीज निकली थी, जो स्पेशल टीचर्स होते हैं, तो उसमें क्या था कि अदर स्टेट्स वाले, अदर स्टेट वाले जो ओबीसी हैं उनके जो कट ऑफ होती है उससे काफी ज्यादा मार्क्स होने के बाद भी, जनरल से भी ज्यादा मार्क्स होने के बाद भी उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो साथियों, क्वेश्चन है कि सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, क्या कारण था? तो सिलेक्शन नहीं हुआ क्योंकि उनका जो सीटेट था वो जनरल लेवल पे नहीं था। जैसा कि आप जानते हैं कि दिल्ली के अंदर जो DSSSB में क्या होता है कि जो अदर स्टेट के ओबीसी हैं वो दिल्ली में जनरल में काउंट होते हैं। तो वो ओबीसी ज्यादा नंबर लेके आने के बाद भी, कट ऑफ से ज्यादा नंबर लेके आने के बाद भी वो सिलेक्ट नहीं हुए, क्योंकि उनका सीटेट DSSSB ने अनवैलिड बताया और उसके बाद वो रिजेक्ट हो गए। तो साथियों, उन्होंने को जो हमारा CAT Court है वहां पे केस कर दिया और जो CAT Court है उन्होंने DSSSB को ऑर्डर दिया कि आपको जल्दी से जल्दी इनको Joining देनी है, क्योंकि ये कैंडिडेट्स वैलिड है और ये वैलिड नहीं होते तो ये कट ऑफ से ज्यादा नंबर कैसे लेके आते। तो साथियों, इसके बाद DSSSB को ऑर्डर देने के बाद भी DSSSB ने अभी तक उन पर कोई काम नहीं किया। अब दोबारा से कोर्ट के जो सॉरी CAT Court है उन्होंने क्या किया, CAT Court ने दोबारा से DSSSB को ऑर्डर दिया कि 45 दिन के अंदर आपको इनको Joining देनी है। तो साथियों, इससे साबित होता है कि DSSSB कितना मतलब अपने काम के प्रति लेजी है और इसके जो DSSSB के रूल है वो काफी मायने में काफी गलत भी हैं। जैसा आप देखते हैं कि जो दिल्ली के ओबीसी हैं, वो मतलब ओबीसी उनको तो बेनिफिट है। अब दिल्ली के जो जनरल हैं, उनके साथ मतलब कितना गलत है, आप समझ सकते हैं। या तो आप सभी को छूट दें, या आप सभी को छूट ना दें। अब ओबीसी की बात आती है तो ओबीसी को तो बेनिफिट मिल गया। अब जो दिल्ली के जनरल हैं, दिल्ली के एससी हैं, उनको बेनिफिट क्यों नहीं दिया जा रहा? ऑल इंडिया के जनरल जनरल में काउंट होंगे दिल्ली में। ओबीसी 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 है जो, वो भी जनरल में काउंट होंगे। अब जो दिल्ली के जनरल हैं, वो भी जनरल में काउंट होंगे। ओबीसी को अनवांटेड एडवांटेज वहाँ पे दिया जा रहा है। देखो, उनका अपना रूल है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये चीजें गलत है। अब जो स्पेशल वाले हैं उनको बेनिफिट दिया जाएगा, क्योंकि कोर्ट ने, CAT Court ने दिल्ली को, मतलब जो दिल्ली गवर्नमेंट है उनको बोला है, DSSSB को बोला है कि जल्दी से जल्दी आप इन पर काम करें, क्योंकि जो दिव्यांग हैं उनके साथ बहुत गलत हो रहा है, जैसा आप देखते आ रहे हैं। और एक सोचने वाली बात है कि दिल्ली के अंदर भी जो दिव्यांग बच्चे हैं उनको फैसिलिटीज नहीं दी जा रही हैं, उनके लिए टीचर्स अवेलेबल नहीं है। और उसका रीजन क्या है? DSSSB का क्राइटेरिया। उन्होंने अपनी ही एक मेरिट बना रखी है और उसमें ही उलझ के बच्चे रह जाते हैं। तो साथियों, ये अपडेट थी आप लोगों के लिए और उम्मीद है कि आगे सारी चीजें अच्छी होंगी। तो साथियों, good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।